Hello everyone, welcome to the channel. और इस वीडियो में हम बात करेंगे Depreciation के बारे में, तो ये वीडियो पूरी ज़रूर देखना। और वीडियो में जाने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही फाइनेंस वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो Depreciation की बात करें तो उससे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि एप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है। एप्रिसिएशन का ये मतलब है कि अगर आप कोई चीज़ परचेज़ करते हो तो over the long period of time उसकी प्राइस जो है वो इंक्रीज़ होती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने कोई प्रॉपर्टी परचेज़ की, अगर आपने कोई स्टॉक परचेज़ किया है, अगर आपने कोई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया है या फिर कोई बॉन्ड में इन्वेस्ट किया है, और या फिर हम कंसिडर कर सकते हैं कमोडिटी मार्केट, जैसे कि गोल्ड है, जैसे कि उसमें गोल्ड आ गया। उसमें होता क्या है कि over the long period of time हम एज्यूम आराम से कर सकते हैं कि उसकी जो प्राइस है वो इंक्रीज़ होगी, और ज़्यादातर केस में प्राइस इंक्रीज़ होती ही है। इसीलिए हम उसको एप्रिसिएशन कंसिडर कर सकते हैं। और अगर हम Depreciation की बात करें तो उसका बिल्कुल रिवर्स प्रोसेस होता है। अगर आप कोई भी चीज़ परचेस करते हो और उसके तुरंत बाद, या फिर हम ऐसा भी कंसिडर कर सकते हैं कि over the long period of time उसकी जो प्राइस है वो डिक्रीज़ हो जाती है, तो उसको हम कहते हैं Depreciation. अब उसके एग्जांपल्स की बात करें तो अगर आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ले लो, अगर आपने आज अपना स्मार्टफोन परचेज़ किया है और अगर आप कल उसको सेल करने जाते हो तो वो सेम प्राइस में या फिर उस सेम प्राइस में या फिर उसको आपको ज़्यादा प्राइस में नहीं मिलेगी। उसका मतलब ये है कि ये एप्रिसिएटिंग एसेट नहीं है। तो उससे हमको क्या ध्यान रखना चाहिए कि अगर हम कोई भी चीज़ परचेज़ कर रहे हैं तो हमको ये मालूम होना चाहिए कि ये किस रेट पर डेप्रिशिएट होती है। अगर हम दूसरे एग्जांपल की बात करें तो हम कार को कंसिडर कर सकते हैं। ज़्यादातर ऐसा देखने को मिला है, अगर एनालिसिस करके हम देखें तो अगर आपके कार की वैल्यू 10 लाख की कार आई है तो एक साल के बाद कार की वैल्यू 20% डेप्रिशिएट होती है। उस जो 20% नंबर है वो बहुत बड़ा है। उसका मतलब ये है कि आप अगर आपने 10 लाख की कार परचेज़ की है और अगर आप एक साल के बाद उसको सेल करने जाते हो तो उसकी वैल्यू 2 लाख कम हो जाती है और आपको मैक्सिमम 8 लाख मिल सकते हैं। तो इसीलिए हमको Depreciation को समझना चाहिए और उस चीज़ को कंसिडर करके हमको कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस को परचेज़ करना चाहिए। अगर आपको पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड अगर कोर्स चाहिए, अगर आपको सीखना है बहुत ही डीपली, तो मैंने एक कोर्स यूडेमी में बनाया हुआ है। अगर आपको वो सीखना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो वीडियो देखने के लिए thank you so much.